महाराष्ट्र वसूली मामले में ED का सबसे बड़ा एक्शन, पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख को किया गया गिरफ्तार। वसूली मामले में ED ने बड़ी कार्रवाई करते हुए महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख को गिरफ्तार कर लिया है। 12 घंटे की पूछताछ के बाद ED ने पाया कि देशमुख की तरफ से किसी भी सवाल पर संतोषजनक जवाब नहीं दिए गए। ऐसे में उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और अब उन्हें कोर्ट में पेश करने की तैयारी है। 100 करोड़ की वसूली मामले में ED ने बड़ी कार्रवाई करते हुए महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख को गिरफ्तार कर लिया है। 12 घंटे की पूछताछ के बाद ED ने पाया कि देशमुख की तरफ से किसी भी सवाल पर संतोषजनक जवाब नहीं दिए गए। ऐसे में उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और अब उन्हें कोर्ट में पेश करने की तैयारी है। जानकारी के लिए बता दें कि अनिल देशमुख सोमवार को सुबह ग्यारह बजकर पचपन मिनट पर खुद ED दफ्तर पहुंच गए थे। इससे पहले कई बार उन्हें ED द्वारा समन भेजा गया था, लेकिन वे पूछताछ में शामिल नहीं हुए। लेकिन सोमवार को वे ED दफ्तर भी पहुंचे और फिर पूछताछ में शामिल हो गए। ED ने पूरे 12 घंटे तक देशमुख से सवाल जवाब किए, लेकिन क्योंकि कोई भी जवाब ED को ठीक नहीं लगा, ऐसे में देशमुख की गिरफ्तारी हो गई। ED ने स्पष्ट कहा है कि महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री ने जांच में सहयोग नहीं किया। खबर ये भी है कि गिरफ्तारी से पहले अनिल देशमुख का बयान दर्ज किया गया था। उन तमाम आरोपियों के बयान भी देशमुख के सामने रखे गए थे जिनका इस अपराध में सक्रिय योगदान था, लेकिन देशमुख किसी भी सवाल पर स्पष्ट जवाब नहीं दे पाए। वे सिर्फ आरोपों का खंडन करते रहे, लेकिन ED ने अपनी जांच के आधार पर उन्हें गिरफ्तार कर लिया है।